Hello बच्चो C++ के इस वीडियो टीटोरियल में फिर से आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है और फिर हम एक पोग्राम करने वाले हैं और इस पोग्राम में हम लोग क्या करने वाले हैं कि यूजर से हम एक नमबर लेंगे और हम लोग चेक करेंगे कि वो नमबर एven है या औ and check whether a number is even or odd चलिए प्रग्राम शुरू करते हैं हम लोग तब से पहले header file include कर लेते हैं include iostream.h और दूसरा conio.h और फिर main function शुरू करते हैं word main फिर curly bracket open close उसके बाद इसके अंदर में CLR SCR जो की हमारा output screen clear करेगा और अभी यहां पे एक variable declare करेगे और यह जो variable हम लोग declare कर रहें इसका data type int है और इसका नाम num है अब यहां पे user को एक message देंगे हम लोग cout enter any number और फिर यहां पे हम लोग c in के द्वारा user से value लेंगे जो की आपका नम नाम का variable में store हो जाएगा और अब हम लोग if condition से check करेंगे कि यह number जो है यह 2 से divide होता है तो reminder जो है वो उसका 0 होगा देखे 2 से कोई भी number को हम divide करेंगे अगर वो even number होगा तो reminder क्या मिलेगा 0 मिलेगा तो reminder लेने के लिए हम लोग operator का use करते है जैसे मैं लिखूं यहाँ पे num modulus यह आपका modulus operator है और फिर यहाँ लिखूं to तो यह क्या करता है यह आपका reminder return करता है तो हम लोग बोल रहे कि अगर ऐसा होता है और इसका value equal to equal to 0 हो जाता है that means reminder जो है divide में हम लोग अगर 0 मिलता है तो इसका मतलब क्या होगा कि number जो होगा यह आपका even होगा और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर हम लोग else में लिख देंगे कि number जो होगा वो आपका odd होगा फिर यहाँ पे get ch last में get ch bracket open close ठीक है यहाँ पे लिख दूंगा मैं see out number is even number is even और नीचे में यहाँ पे क्या लिकूंगा मैं number is see out number is odd ठीक है तो चलिए देखते हैं हम लोग compile करते इसको छे एरर किसलिए else यहाँ पे error है missing list हाँ error दिखाएगा क्योंकि यहाँ पे हम लोग इसको बन नहीं किये है यह वाला और यहाँ पे भी हम लोग बन नहीं किये है और इसको invaded, भी close नहीं किये है अब compile करते है अब कोई भी error नहीं दिखाया था देखिए मैं 3 लिका हूँ 3 एक odd number है देखिए यहाँ दिखा रहा number is odd और उसी प्रकार से मैं फिर compile करता हूँ और अभी मैं 2L लिखता हूँ और देखिए 2L एक even number है तो देखिए आ रहा है number is even खीक है मतलब देखिए काम कैसे कर रहा है यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं कि number को 2 से यह divide करेगा तो remainder 0 होगा that means यह value equal to equal to 0 होगा तो इसको print करेगा otherwise 0 नहीं मिलता है तो फिर यह else वाला पार्ट को print कर रहा है तो जब भी कोई even number को 2 से हम लोग divide करेंगे तो remainder हमेशा क्या मिलेगा 0 मिलेग that means यह if polar condition true होगा तो इस कारणबर से यहाँ पर क्या print होगा number is even और बाकी दूसर number जैसे की odd number है तो उसको अगर हम 2 से divide करते है तो 0 नहीं मिलता है जिसके कारण कौन सार number print होगा number is odd print होगा ठीक है बच्चो अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like करें मे